Hello friend, welcome to Gyaan plus. UP triple S C से बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है, जो कि आपको पता भी चल गया होगा। जी हाँ, उत्तर प्रदेश अन्य सेवा चयन आयोग से जो रुझान है वो आने शुरू हो चुके हैं। एक और नई सूचना जारी की गई है, किसके बारे में ये बताएँगे। कंबाइंड टेक्निकल के बारे में कुछ अपडेट दिया गया है। आयोग की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसके बारे में चर्चा करेंगे। जी हाँ, आयोग ने एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है किया है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। रफ्तार तेज हो चुके हैं, जल्द होंगे ये काम। जी हाँ, कुछ काम जो काफ़ी दिनों से आयोग में पड़े हुए हैं उनका क्रम आपको अब जल्द ही देखने को मिलने वाला है। एक के बाद एक नया नोटिफिकेशन इस हफ्ते में आपको देखने को मिलेगा। ये बहुत ही महत्वपूर्ण हफ्ता होने वाला है, क्योंकि इसमें बहुत सारे भर्तियों के रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं और कुछ नए विज्ञापन भी जारी होते हुए दिख, देख सकते हैं। तो इन्हीं सब महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चीज़ों को डिटेल से देखते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, उत्तर प्रदेश अन्य सेवा चयन आयोग से 19 फरवरी आज की तारीख की आवश्यक सूचना दिया गया है कि उत्तर प्रदेश अन्य सेवा चयन आयोग लखनऊ के विज्ञापन संख्या 23 परीक्षा 2016, जी हाँ 2016 की परीक्षा की सम्मिलित तकनीकी सेवा चयन कंबाइंड टेक्निकल की जो भी परीक्षा थी के अंतर्गत नौ विभागों में दो सौ बानवे विभिन्न प्रकृति की इक्कीस प्रकार के पद प्रकाशित किए गए थे। सात ग्यारह दो हज़ार सोलह से अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार सोलह तक इसका ऑनलाइन आवेदन किया गया था। इसके अलावा जो भी यहाँ पे जानकारी है आप यहाँ पे देख सकते हैं। निदेशक महिला कल्याण उत्तर प्रदेश की संख्या इतने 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 में दस दस दो हज़ार तेईस पत्र संख्या इतने इतने में इकतीस एक दो हज़ार चौबीस द्वारा क्राफ्ट प्रशिक्षक रिक्त के तैंतालीस अधिचयित विज्ञापित पदों के सापेक्ष वर्तमान में किसी प्रकार का चयन की कार्रवाई न किए जाने तथा विभाग द्वारा प्रेषित अधियाचन को मूल रूप में वापस किए जाने का अनुरोध किया गया है। इसी प्रकार ये विज्ञापन विज्ञापन के प्रस्तर सारणी के क्रमांक इतने इतने में राजस्व परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ के नियंत्रणाधीन जो रिक्त कुल एक पद भी सम्मिलित किया था। तो एक पद ये जो किया गया था अधियाचन को वापस लिए जाने के निर्णय से अवगत कराया गया है। सूच है कि यहाँ पे देख सकते हैं, रिक्त पदों पर चयन कराने तथा चयन न कराए जाने के अंतिम धारणा अधिकार अधियाचनकर्ता विभाग का होता है, जिसके दृष्टिगत विभागों द्वारा किए गए निर्णय के क्रम में माननीय आयोग द्वारा विज्ञापित क्राफ्ट प्रशिक्षक के 43 एवं ट्रेजर अनुरेखक के एक पद पर चयन की कार्रवाई न किए जाने तथा अधियाचन विभाग को मूल रूप में वापस किए जाने का निर्णय लिया गया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये डिसीजन लिया गया है।
इसके अलावा दृष्टिगत उक्त विज्ञापन के सापेक्ष आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उक्त विज्ञापित कुल दो सौ बानवे पदों में चौवालीस क्राफ्ट प्रशिक्षक के प्लस एक जो ट्रेजर के पद को कम करते हुए आठ विभागों में 248 विभिन्न प्रकृति के 19 प्रकार के पदों के चयन की कार्रवाई की जाएगी। तो इस विज्ञापन में से आप देख पा रहे होंगे 44 पदों को वापस ले लिया गया है, जो कि पहले इस नोटिफिकेशन में थे। तो ये डिसीजन इस जो नोटिफिकेशन के माध्यम से आपके पास पहुंचाया जा रहा है। तो कंबाइंड टेक्निकल वाले अभ्यर्थियों से संबंधित एक महत्वपूर्ण सूचना थी, जिसे हमने अभी आपके साथ शेयर किया। तो इसमें मुख्य बात यही है कि जो 44 जिसमें क्राफ्ट प्रशिक्षक के 43 और ट्रेजर अनुरेखक के एक पद थे, उनमें उसको कम कर दिया गया है। अब आठ विभागों में 248 विभिन्न प्रकार के 19 जो पद हैं उन, उनके हिसाब से अब इस भर्ती की प्रक्रिया चलने वाली है। फिलहाल इससे रिलेटेड जो भी नई अपडेट आएगी हम आपको समय समय पे बताते रहेंगे। ये थी वीडियो। और इसके अलावा अगर बात करें आने वाली भर्तियों का क्रम, तो आने वाले समय में आपको हो सकता है AGTA और जेई और इसके अलावा लेखपाल व अन्य पदों के विज्ञापन भी देखने को मिल सकते हैं। और भर्तियों के रिजल्ट की बात करें तो एएसओ रिजल्ट और जेई 2018 रिजल्ट की भी संभावना पूरी है। साथ में वीडियो रिजल्ट भी जल्द ही आपको देखने को मिलेगा। तो इन तमाम भर्तियों को जैसे ही अपडेट कोई आता है तो हम आपके सामने एक अपडेटेड वीडियो भी लाएंगे। मिलते हैं नई वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।